स्टूडेंट्स, आज अपना calendar का पार्ट थर्ड और लास्ट पार्ट है। calendar के दो पार्टों में हमने देख लिया था। पहले वाले पार्ट में हमने देखा था कि जो रियल क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं, इस तारीख को क्या वार होगा, वो हमने सॉल्व कर लिया था। ओके, तो जिसके अंदर हमने देखा था कि हमें सिर्फ पाँच चीज़ें लिखनी है, D plus M plus Y plus L plus C upon seven. ये पांच चीज़ लिख के सेवन का भाग देख के अब 500 साल बाद, हज़ार साल पहले, 2000 साल बाद कोई भी आप आंसर निकाल सकते हो। ये हमने कर लिया था। उसके बाद के क्वेश्चन में हमने देख लिया था कि ये क्वेश्चन आता है कि 400 सालों, लगातार 400 सालों में कितने लीप वर्ष हैं। ये पुराने एग्जामों में कई बार ये क्वेश्चन घूम चुका है, कई बार ये आ चुका है, तो उसका आंसर था 97, नो ना कि 100। ये भी मैंने अपनी पिछली वीडियो में डाल दिया था। उसके अलावा ये क्वेश्चन calendar में आते हैं कि आने वाले कल के 4 दिन बाद, बीते हुए परसों से 5 दिन पहले क्या वार होगा। ऐसे क्वेश्चंस भी मैंने कल आपको करवा दिए। उसके लिए बीच में आपने आज लिखना है, फिर इधर लिख कर इधर लिख के उन सभी का टोटल करके 7 से डिवाइड करके हमने उसका आंसर निकालना है। नेक्स्ट हम करते हैं, नेक्स्ट हम करेंगे, देखिए जो हम एक क्वेश्चन ये आता है कि अगर जनवरी की इस तारीख को ये वार है तो अक्टूबर की इस तारीख को या पूरे साल के सेम तारीख को वो वार कब होगा। जैसे मैं आपको कहूं कि यदि किसी सामान्य वर्ष की 5 जनवरी को सोमवार है, किसी सामान्य वर्ष की 5 जनवरी को सोमवार है, तो बताइए उस साल, उसी साल और किस महीने की 5 तारीख को और किस महीने की 5 तारीख को सोमवार ही होगा। आपने वो महीना बताना है कि वो ऐसा कौन सा महीना है जिसकी 5 तारीख को सोमवार ही होगा। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसके लिए हमें कोई ज़्यादा कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, कुछ भी नहीं करना। जो मैंने कैलेंडर फर्स्ट की वीडियो में आपको कोड याद करवाए थे, मंथ कोड, वो मंथ कोड क्या थे? एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस, एक सौ छियालीस, ये कोड याद कराए थे ना। इन कोड के मुताबिक आपको पता लग सकता है कि हमारा जो calendar होते हैं, जो सामान्य वर्ष का calendar होते हैं, उसके अंदर कुछ महीने बिल्कुल सेम होते हैं, कुछ महीने बिल्कुल सेम होते हैं। जैसे जनवरी और अक्टूबर का महीना बिल्कुल सेम होते हैं, यानी अगर 1 जनवरी को सोमवार है ना तो 1 अक्टूबर को भी सोमवार ही होगा। 5 जनवरी को सोमवार है तो 5 अक्टूबर को भी सोमवार ही होगा। जनवरी और अक्टूबर का महीना बिल्कुल सेम होता है। फरवरी, मार्च और नवंबर का महीना बिल्कुल सेम होता है। अप्रैल और जुलाई का महीना बिल्कुल सेम होते हैं। इस प्रकार से ये मंथ हमारे सेम होते हैं। कुछ स्टूडेंट उसको रटते हैं, रट्टा मारते हैं कि जनवरी और अक्टूबर का, फरवरी, मार्च और नवंबर का, अप्रैल और जुलाई का, लेकिन हमने ऐसे रट्टे नहीं मारने। आपको जो मैंने फर्स्ट वीडियो में ये कोड कराए थे, आप इन कोडों के अकॉर्डिंग इसको याद कर सकते हो। देखिए यहाँ पे एक कोड है, सेम एक कोड कहाँ पर है, यहाँ पे ये था जनवरी, ये फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो जनवरी और अक्टूबर का जो मंथ होता है वो बिल्कुल क्या होता है, सेम होता है, जनवरी और अक्टूबर। उसके अलावा ये देखिए चार चार चार, ये फरवरी, ये मार्च और ये नवंबर, मतलब फरवरी का महीना, मार्च का महीना और नवंबर का महीना, इसका बिल्कुल हूबहू वार चलते हैं। मतलब दो फरवरी को अगर मंगलवार है तो दो मार्च को भी मंगलवार होगा और दो नवंबर को भी मंगलवार होगा। उसके अलावा देखिए आप, ये दोनों जीरो और जीरो, ये आपका अप्रैल है और ये आपका जुलाई है। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। अप्रैल और जुलाई भी बिल्कुल सेम होते हैं। उसके अलावा ये देखिए सितंबर और दिसंबर, सितंबर और दिसंबर भी बिल्कुल सेम होते हैं। हमें अलग से याद नहीं करने, एग्जाम के अंदर बस आप ये लिख लेना एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस, एक सौ छियालीस। मैं वापस बता देता हूं आपको, जनवरी और अक्टूबर ये दोनों महीने सेम होते हैं। उसके अलावा फरवरी, मार्च एंड नवंबर, इसके अलावा अप्रैल एंड जुलाई, और लास्ट में आपका सितंबर और दिसंबर, सितंबर और दिसंबर, ये सारे मंथ आपके सेम होते हैं। ओके, लेकिन ये किस ईयर की बात हो रही है? सामान्य ईयर की, ना कि लीप ईयर की। सामान्य वर्ष में, सामान्य वर्ष में अगर हाँ, इसका आप स्क्रीनशॉट खींच लीजिएगा। अगर अपने बात करें लीप वर्ष की, लीप वर्ष के लिए भी हमें अलग से कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। हमने क्या करना है, जो हमने ये कोड लिखे हैं, इन्हीं कोडों के जो पहले दो महीने हैं यानी जनवरी और फरवरी, इनमें से एक एक माइनस कर देना है। मतलब इसका आंसर आपको पता लग गया अक्टूबर आएगा। पांच जनवरी को सोमवार है तो जनवरी का जो मंथ होता है वो अक्टूबर के सेम होता है, तो पांच अक्टूबर को भी क्या होगा, सोमवार ही होगा। अगर अपने लीप वर्ष की बात करें, जैसे अभी अपने दो हज़ार बीस चल रहे हैं, ये लीप वर्ष है। अगर आप इसका calendar घर पे ओपन करके देखना, इसमें कौन कौन से महीने सेम मिलेंगे आपको। आपने क्या करना है, इन्हीं कोडों को लिखिए, जैसे एक सौ चौवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस, एक सौ छियालीस। इनके जो पहले दो महीने हैं मतलब जनवरी और फरवरी, इनमें से एक एक माइनस कर दीजिए। इसमें से एक माइनस किया तो जीरो, इसमें से एक माइनस किया तो थ्री। अब देखिए ये जीरो इन तीनों के बराबर हो गया, मतलब पहला, चौथा और सातवां महीना, मतलब जनवरी, अप्रैल और जुलाई। जनवरी, अप्रैल और जुलाई। जनवरी, अप्रैल और जुलाई का महीना हमेशा क्या होता है, सेम। अप्रैल और जुलाई तो था ही, जनवरी इसके साथ सेट हो जाएगी, जनवरी, अप्रैल और जुलाई। उसके अलावा फरवरी और नवंबर, फरवरी और नवंबर तो पहले, सॉरी, फरवरी और ये आपका हो गया अगस्त, फरवरी हो जाएगा अगस्त के साथ, फरवरी हो जाएगा अगस्त के साथ। और इसके अलावा आपका ये सितंबर दिसंबर तो पहले भी था और अब भी रहेगा, सितंबर और दिसंबर तो पहले भी था और अब भी रहेगा। उसके अलावा कौन सा आपका रहेगा, ये मार्च और नवंबर, मार्च और नवंबर पहले भी था अब भी है।
मार्च और नवंबर। मार्च नवंबर पहले था, अब भी है। सितंबर दिसंबर पहले था, अब भी है। ओके सर दिक्कत आएगी और अप्रैल और जुलाई भी सेम था, अब भी है। दिक्कत आएगी जनवरी और फरवरी। जनवरी पहले अक्टूबर के साथ था, लीप ईयर में जनवरी अप्रैल और जुलाई के साथ। फरवरी मार्च और नवंबर के साथ था, लेकिन लीप ईयर में फरवरी होगा अगस्त के साथ। ये आपका लीप वर्ष है। अब आप अपना ये लीप वर्ष चल रहा है 2020, आप घर का कैलेंडर खोल के देख सकते हो। जनवरी और अप्रैल, जनवरी अप्रैल और जुलाई, ये तीन महीने, तीन महीने बिल्कुल सेम टू सेम है। एक जनवरी को अगर रविवार था तो एक अप्रैल को भी रविवार होगा और एक जुलाई को भी रविवार होगा। फरवरी और अगस्त बिल्कुल सेम है, सितंबर दिसंबर सेम है, मार्च और नवंबर सेम है। इनको रट्टा मारने की हमें जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी याद करने की जरूरत नहीं है। आप ये कोड याद करिए और लीप ईयर के अंदर एक एक माइनस कर देना और बाकी में सामान्य ईयर में आप वैसे का वैसे लिख देना, आपको ये याद हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे मैंने अभी बताया कि मानिए पांच फरवरी को, सामान्य वर्ष की पांच फरवरी को मंगलवार है, तो ऐसा कौन सा महीना होगा जिसकी पांच तारीख को मंगलवार ही होगा। अब इसका आंसर हमें पता है मार्च और नवंबर, या तो ऑप्शन में मार्च और नवंबर में से एक होगा या इसका आंसर आएगा बोथ। ओके, तो इन क्वेश्चनों का आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए कैलेंडर में और हमारे कौन से क्वेश्चंस रह गए। जो भी टॉपिक करेंगे हम जीरो लेवल से लेकर अच्छे लेवल तक सारा का सारा कंप्लीट कर देंगे। कैलेंडर के अंदर लास्ट हमारे ये क्वेश्चन रहते हैं, देखिए, जिसके अंदर हमें मानने को कहा जाता है। जैसे कैलेंडर फर्स्ट के अंदर जो हमने किया था उसके अंदर किया था रियल आंसर निकालना, वास्तविक आंसर निकालना कि एक जनवरी 2015 को क्या वार है, 25 मार्च 2016 को क्या वार होगा, ये बिल्कुल रियल आंसर थे। आज वाले में हमको मानने को कहेगा, ये क्वेश्चंस बहुत आते हैं। जैसे उसने कहा मान लीजिए 25 जनवरी 2018 का रविवार है, ये आपने मानना है। मतलब अगर आप कैलेंडर खोल के देखोगे आप कहोगे सर 25 जनवरी 2018 का रविवार है ही नहीं। मैंने ये नहीं कहा कि रविवार है, मैं ये कह रहा हूं कि मान लीजिए कि 25 जनवरी 2018 का क्या है, रविवार है। अगर 25 तारीख का रविवार है तो बताइए 3 मार्च 2018 का क्या वार होगा, 3 मार्च 2018 का क्या वार होगा, उसी साल की 3 मार्च को क्या वार होगा। इसके लिए हमने क्या करना है, देखिए पहले मैं आपको थोड़ा लेंथी वे बताता हूं, फिर उसी का शॉर्ट बन जाएगा। लेंथी वे के अंदर हम देखेंगे कि हमें देखो 25 तारीख से लेकर 3 मार्च तक जाना है, बीच में जितने भी दिन आते हैं वो सारे आप लिख दो, जितने भी दिन आते हैं वो सारे लिख दीजिए। देखो पहले तो 25 जनवरी को तो है, 25 से आगे चलते हैं, जनवरी को खत्म होने में कितने दिन रहते हैं, जनवरी में 31 दिन होते हैं, 25 जनवरी तो तारीख दी हुई है, आगे 26, 27, 28, 29, 30 और 31, मतलब जनवरी के 6 दिन। फरवरी के, फरवरी हमें पता है या तो 28 का होता है या 29 का। 2018 तो लीप वर्ष नहीं है क्योंकि इसमें 4 का भाग नहीं जाता, तो फरवरी के 28 दिन। मार्च की कितनी तारीख पूछी है, 3।
इन तीनों को जोड़ के भाग देना आपने सात का। जितने भी दिन 25 जनवरी और 3 मार्च के बीच आते हैं उन सभी को लिख के जोड़ के सात का भाग देना। अब ये लिख लिया। अब इसको करने के दो तरीके। पहला तरीका तो ये कि इस पूरे को जोड़ लीजिए आप, अट्ठाईस और छह चौंतीस और तीन सैंतीस, सात पंजा पैंतीस, शेषफल दो। ये मैंने आपको जो पहला पार्ट किया था कैलेंडर का उसके अंदर बताया था कि हमें हमेशा क्या चाहिए, शेषफल चाहिए। शेषफल क्या आया दो। इस शेषफल को क्या करिए आप रविवार के अंदर जोड़ दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। रविवार में दो जोड़ा तो आपका आंसर क्या आया, मंगलवार। ओके, यानी यदि 25 जनवरी 2018 का रविवार है तो 3 मार्च 2018 का क्या वार होगा, मंगलवार होगा। अब इसकी कैलकुलेशन करने का दूसरा तरीका, अगर आप इतनी लंबी कैलकुलेशन जोड़ नहीं करना चाहते हैं क्योंकि हो सकता है वो यहाँ पे जनवरी दे के यहाँ पे अक्टूबर दे दे, तो जो जो चीजें सात से पहले ही कट रही है उनको पहले ही काट दो। इसको सात से पहले ही काटेंगे तो शेषफल क्या आएगा, जीरो। हमेशा शेषफल लिखना है। अब आप ऐड करिए छह और तीन नौ, सात का भाग दीजिए, शेषफल वापस क्या आएगा दो। शेषफल पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा, जो पहले था वही अब आएगा। दो उसमें जोड़ दीजिए, आंसर क्या आएगा, मंगलवार। इस तरीके से कोड बन जाते हैं। मतलब अगर अपने बीच के जो कोड लिखेंगे ना, आ, कोई महीना अट्ठाईस का होगा, कोई उनतीस का होगा, कोई तीस का, कोई इकतीस का। जब आप उसको सात से काटोगे तो देखिए शेषफल कभी जीरो बचेगा, कभी एक, कभी दो, कभी तीन। देखिए बता रहा हूं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं आपको। ये देखा आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैसे मैंने यहां पे लिखा, मान लीजिए 24 जनवरी 2019 सोमवार, तो बताइए 6 मई 2019 क्या वार होगा, ये क्वेश्चन है। अब 24 जनवरी से लेकर 6 मई के अंदर जितने भी आपके दिन आते हैं वो सारे लिख दीजिए यहाँ पे। जनवरी को खत्म होने में सात दिन, आगे फरवरी का महीना, फरवरी में 28 दिन, मार्च में 31, अप्रैल में 30, मई के 6 बटा में सात, ये लिखा। अब इसका पूरे का जोड़ लगाने की जरूरत नहीं है, जिस जिसमें सात का भाग जा रहा है उसमें पहले ही दे लो। सात चौका अट्ठाईस जीरो, सात चौका अट्ठाईस तीन, सात चौका अट्ठाईस दो। तो कई बार स्टूडेंट इसका रट्टा मार लेते हैं कि जब भी अट्ठाईस है, अट्ठाईस की जगह हमने क्या लिखना है जीरो, उनतीस की जगह एक, तीस की जगह दो, इकतीस की जगह तीन। तो इसको कोड भी याद कर लेते हैं जीरो एक दो तीन। लेकिन मैंने आपको बताया कि कोड बने कहां से हैं, यहां से बने हैं। सात का भाग देने के बाद जो शेषफल बचता है उसी को ही हम कोड बोल देते हैं इन प्रकार के क्वेश्चनों में। अब अपने इसको जोड़ लेते हैं, छह और दो आठ और तीन ग्यारह और सात अठारह, सात दूनी चौदह, शेषफल क्या बचा चार। सोमवार में चार जोड़ दीजिए, सोमवार को खुद को नहीं लिखा जाएगा। मंगल, बुध, गुरु और शुक्र।
तो इसका आंसर आएगा आपका शुक्रवार। यदि 24 जनवरी 2019 का सोमवार है तो 6 मई 2019 का क्या वार होगा? शुक्रवार। आपको क्या सर यहाँ पे अगर लीप ईयर हुआ तो ये क्वेश्चन आपने देख लिया। अब इसी के अंदर अपने लीप ईयर ले लेते हैं। यहाँ पे 2019 के बजाय मान लो 2020 है, यहाँ पे 2020 है, ओके, यहाँ पे एक दिन बढ़ जाएगा, शनिवार आ जाएगा। वैसे 2020 है तो यहाँ पे फिर अपने फरवरी में 28 नहीं लिखेंगे, फरवरी में क्या लिखेंगे? उनतीस। यहाँ पे कोड जीरो नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? एक, जब आप सात से काटोगे। यहाँ पे फिर अठारह नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा? उन्नीस। शेषफल चार नहीं आएगा, शेषफल क्या आएगा? पांच। इसमें जोड़ोगे तो आंसर फिर आपका शुक्रवार नहीं आएगा। आ, पहले आप आ, मंगल बुध गुरु शुक्र शनि, पहले शुक्रवार नहीं आएगा, वो इसका आंसर क्या आएगा? शनिवार। ये लो जी, इस तरीके से। और देखते हैं अपने एक दो क्वेश्चन करके इसके। देखिए अब कई स्टूडेंट के माइंड में रहता है सर अगर उसने फरवरी ही दे रखी है तो, देखिए हर प्रकार के डाउट हम करेंगे। मान लो यहाँ पे मैंने लिखा 26 फरवरी 2016 मंगलवार, तो बताइए 6 अप्रैल 2016 क्या वार होगा? ओके, तो दिन काउंट करने हमने। देखो अब फरवरी में कितने दिन रह गए खत्म होने में? तीन दिन, क्योंकि फरवरी 2016 16 लीप ईयर होता है, तो सताईस अट्ठाईस उनतीस, तीन दिन फरवरी के। अब इसके बाद तो मार्च का महीना आएगा, मार्च के इकतीस दिन और अप्रैल के छः दिन बटा में सात, इसको काट लीजिए, सात चौका अट्ठाईस, तीन, इनको जोड़ लीजिए, छः तीन नौ और तीन बारह, सात का भाग दे दीजिए शेषफल पाँच, मंगलवार में पाँच जोड़ दीजिए, बुध गुरु शुक्र शनि रवि, तो आपका आंसर क्या आएगा? रविवार। ओके, कई बार उल्टा भी पूछ लेते हैं कि अप्रैल देके फरवरी का पूछ लिया, कोई खास बात नहीं, करने का तरीका हुबहू यही रहेगा, बस इस पांच को फिर प्लस नहीं करना, पांच को क्या करना हमने माइनस करना है। एक क्वेश्चन मैं आपको करके दिखा दूं। देखिए अगर उसने कहा कि यदि पांच मई 2011 सोमवार है तो बताइए 25 जनवरी 2011 क्या वार होगा। दिन लिखने इन दोनों के बीच वाले। आप पहले जनवरी से ले लीजिए, मई को मत देखिए, जनवरी से स्टार्ट कर लीजिए, क्योंकि पहले तो जनवरी खत्म होगा ना। आप सीधे चलिए लिखते वक्त, जनवरी खत्म होने में कितने दिन पड़े हैं? छः, क्योंकि जनवरी इकतीस की होती है, फरवरी अट्ठाईस की है, मार्च इकतीस का है, अप्रैल तीस का और मई के पाँच दिन, मई के पाँच दिन बटा में सात। जो कटता है उसको काट दीजिए, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे तीन, यहाँ पे दो। अब इसको लिख जोड़ लीजिए, छः तीन नौ दो ग्यारह पाँच सोलह, सात दूनी चौदह, रिमाइंडर क्या बचा? दो, शेषफल दो बचा। अब दो आपने सोमवार में जोड़ने नहीं है, दो आपने सोमवार में से घटाने हैं। और मैंने कहा था कि उसको जब भी अपने जोड़ या घटाव करते हैं तो उसको खुद को काउंट नहीं किया जाता। तो सोमवार में से दो घटाएंगे तो रवि और शनि, हमारा आंसर आएगा शनिवार।
ओके, तो ऐसे क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब कईयों को रहता है कि सर अगर यहाँ पे सन अलग अलग हो तो वो भी कर लेते हैं। देखिए देखिए अगर सन हमें अलग अलग दिया हुआ है, जैसे पहले एक सिंपल क्वेश्चन ले लें, पाँच जनवरी 2011 मंगलवार, पाँच जनवरी 2021 क्या और होगा। ओके, ये क्वेश्चन हमें दिया हुआ है। अब एक बार मैंने तारीख और महीना सेम कर लिया, इसको भी अलग कर लेंगे अगले क्वेश्चन में, सन अलग कर दिया। ओके, ये सेम है, ये अलग अलग है। मतलब 10 साल बाद पूछा कि पाँच, अगर 10 साल पहले 5 जनवरी 2011 का मंगलवार था तो 5 जनवरी 2021 का क्या वार होगा। हमने क्या करना है, इनका अंतर ले लीजिए, कितने सालों का अंतर है, 10 साल का अंतर है। ओके, एक तो ये अंतर लिख लीजिए, प्लस में इन दोनों के बीच कितने लीप वर्ष आ गए वो लिख दीजिए। एक तो लीप वर्ष आ गया 2012, 16 और 20, तीन लीप वर्ष आ गए। बटा में क्या कर दीजिए सात, दस और तीन तेरह, तेरह भाग सात, सात एकम सात, शेषफल क्या बचा छह। ये छह मंगलवार में जोड़ दीजिए, बुध गुरु शुक्र शनि रवि सोम, ये लीजिए। दस साल बाद पूछे, बीस साल बाद पूछे, बीस साल पहले पूछे, ये आपके आंसर हैं। इनका अंतर लेना है प्लस लीप ईयर लिखने हैं, इनका अंतर था प्लस इनके बीच कितने लीप वर्ष आ गए। ये ट्रिक कहां से बनी है, देखिए हर एक साल बाद एक दिन बढ़कर आता है। मान लो अगर 5 जनवरी 2018 का सोमवार है तो 5 जनवरी 2019 का मंगलवार होगा, तो 10 सालों में 10 दिन बढ़ेंगे ना, प्लस लीप ईयर के कारण भी दिन बढ़ता है और तीन लीप ईयर के कारण बढ़ जाएंगे। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। देखिए एक क्वेश्चन और करके दिखाएं। मान लीजिए 6 मार्च 2017 का सोमवार है, तो बताइए 6 मार्च दो हज़ार सैंतीस ले लेते हैं का क्या वार होगा। तो इनके बीच कितने साल का गैप है, 20 साल का, प्लस लीप ईयर, पहला लीप ईयर आएगा 2020, फिर 24, फिर 28, फिर 32, फिर 36, मतलब 5 अपॉन में 7। पहला 20 आ जाएगा, फिर 24, फिर 28, फिर 32, फिर 36। 25 भाग 7, शेषफल 4, 4 जोड़ दीजिए, मंगल बुध गुरु शुक्र, ये लीजिए, ये हमारा आंसर। पीछे का पूछे तो ही कैलकुलेशन करके आपने माइनस करना है। देखो एक क्वेश्चन वो बता दीजिए, अगर पीछे का पूछे तो कैलकुलेशन करके प्लस नहीं करना, क्या करना हमने माइनस करना है। जैसे दे दिया जाए पच्चीस मार्च 2009 का मंगलवार है, तो बताइए 25 मार्च 2001 का क्या वार होगा? तरीका वही है, गैप कितने का? आठ साल का। लीप ईयर कौन कौन सा होगा? 2001 और 2009 के बीच, एक दो चार चार वाला और एक 2008 वाला। अपॉन में सेवन, आठ दो दस, रिमाइंडर बचा तीन, तीन जोड़ने नहीं है, तीन घटाने हैं, सोम रवि शनि। आंसर क्या आएगा? शनिवार। ये लीजिए, पीछे का पूछे तो घटा दो और आगे का पूछे तो जोड़ दो। सॉल्व करने का तरीका रहेगा वही का वही। और देखिए अब कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर कि अगर यहाँ पे ही लीप ईयर ले लिया जाए तो, देखिए यहाँ पे भी लीप ईयर लेके देख लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा पाँच जनवरी 2012 मंगलवार, तो बताइए पाँच जनवरी 2020, ये लीजिए। बीच में गैप कितने का है? आठ साल का। प्लस में लिखना है लीप ईयर। लीप ईयर कौन कौन सा आएगा? बारह खुद लीप ईयर है, बारह सोलह, वैसे तो बीस भी लीप ईयर है, लेकिन ये देखिए कि क्या बीस के लीप ईयर की फरवरी आपने काउंट की है क्या? जब तक उस वर्ष की आप फरवरी काउंट नहीं करते तब तक हम उसको लीप वर्ष नहीं बोल सकते। जब तक यहाँ पे मार्च का महीना नहीं होता तब तक। अगर फरवरी भी लिखा है ना यहाँ पे पांच फरवरी, तो अभी 2020 को काउंट नहीं किया जाएगा। जब तक उनतीस फरवरी नहीं निकल जाती तब तक हम उसको लीप वर्ष नहीं कह सकते। 2020 को तो लीप वर्ष बोलेंगे क्योंकि इसमें तो फरवरी आएगी अभी, फरवरी 2012, 2012 और 2016, लेकिन 2020 को लीप वर्ष नहीं गिनेंगे। तो यहाँ पे आएगा दो अपॉन सेवन, दस बाई सेवन, रिमाइंडर बचेगा तीन, तीन इसमें जुड़ेगा बुध गुरु शुक्र। ओके, अब एक और क्वेश्चन करते हैं। अगर आप कहते हो कि सर ये दोनों चीजें अगर बदल दी जाए तो, तारीख भी बदल दो, महीना भी बदल दो और सन भी बदल दो, तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को हम कैसे करेंगे वो भी देख लीजिए। देखिए अगर हम तीनों चीजें बदल दें तो इसको कैसे कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा 25 मार्च 2011 सोमवार, तो बताइए 6 मई 2019 क्या होगा। चलिए ये क्वेश्चन करते हैं। सारा कुछ ही बदल दिया, तारीख भी, महीना भी, सन भी। इन प्रकार के क्वेश्चन को कैसे करेंगे? पहला तरीका तो यही, पहले तो 2011 और 19 का अंतर देखो। 2011 और 19 का अंतर कितने साल का अंतर है? 8 साल का। इनके बीच लीप ईयर कितने आएंगे? 2012 और 2016, दो लीप वर्ष आएंगे। यहां तक हो गया। इसके बाद अब देखो दिनों का अंतर, जो हमने इससे पहले वाली टाइप की थी, जब दिनों का अंतर दिया जाता है, ये 25 मार्च है और ये 6 मई है, ये तो वर्षों का अंतर हो गया, वर्षों का अंतर और लीप ईयर।
अब दिनों का अंतर लेते हैं। 25 मार्च और 6 मई में कितने दिन आ जाएंगे? पहले तो मार्च को खत्म करना पड़ेगा। मार्च को खत्म करने में कितने दिन आएंगे? 6 दिन। फिर अप्रैल के दिन आएंगे, अप्रैल के कितने दिन है? 30 दिन। और मई के कितने दिन पूछे उसने? 6 दिन। ये मार्च के 6 दिन जो मार्च खत्म हो रहा है, अप्रैल का पूरा महीना और 6 मई, ये वो है जो आज हमने स्टार्ट किया था। अभी थोड़ी देर पहले करा के हटाऊं कि जब सन बराबर होते हैं तब इन दिनों को कैसे लिखा जाता है। ये आपके हो गए दिनों का अंतर, ये हो गया आपका वर्षों का अंतर प्लस लीप ईयर। अब जिसमें सात का भाग जा रहा है पहले दे दीजिए, सात एकम सात, शेषफल एक, सात चौका अट्ठाईस, शेषफल दो, दो और एक तीन, छः नौ, दो ग्यारह और छः सतारह, सात दूनी चौदह, शेषफल क्या बचेगा? तीन। सोमवार में तीन जोड़ दीजिए, मंगल बुध गुरु, गुरुवार, ये लीजिए। ये हुए हमारे कैलेंडर के क्वेश्चन। इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर इनमें अभी भी आपको कोई भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर कोई कमेंट नहीं करना चाहता, पर्सनली पूछना चाहता है तो पर्सनली भी पूछ सकते हो। ये है मेरा WhatsApp number nine six nine four eight five one zero four zero, इस नंबर पे पूछ लीजिए। एक और मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine six nine four eight five one zero four zero, nine double six four zero five four three four zero. ये दोनों मेरे व्हाट्सअप नंबर है। आप मेरे से पर्सनली व्हाट्सएप पे पूछ सकते हो या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी कुछ भी पूछ सकते हो। कैलेंडर के जितने भी कंपटीशन के अंदर क्वेश्चंस आते हैं वो सारे मैंने आपको करवा दिए। इसके बाद कुछ नया नया टॉपिक अपने लेकर आएंगे। Okay, thank you.